ओम स्री गनीशायन मदूस्तो एश्ट्रू समाधन यूट्यूग चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 6 नवंबर सौंबार के रासी फलक के बारे में कीह दिन मकर रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चलि दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आपके लिए आज काम्याबी प्राप्त होनी की संभवना अच्छी बन रही है संतान पक्षशे संतुष्टी आज आपको प्राप्त हो सकती है समय के नुशार संतान का शयोग भी आज आपको प्राप्त हो सकता है संतान के कुरिया कलापो तथा घर परिवार की आवश्यक्ताओं पर आज आप घरे उतरने का प्रियास करें दोस्तो आपके संचार कोशल और संबंदों में विस्थार होगा और आप प्रकरती और जीवन से आज बहुत कुछ सीखेंगे दोस्तो आज आपके कुछ नए दोस्त भी बनेंगे आप भविश्य हीतु अनेको योजनय आज बनाएंगे जिसमें आपको सफलता प्राप्त होगी और लंबे समय से अठकी हुई आपकी अने को एक च्छाओं की आज पूर्ती होगी जा दूस्तो साती सात आज आपके लिए दूर की यात्राइं भी होगी जो आपके लिए अती लाबकारी सिद्ध होगी और उनके दूरा आपको अच्छा धनलाब भी होगा और साती सात आपके मान सम्मान में भी वरद्धी होगी मल्टी लेशनल कंपनियों में कार्रे करने वाले लोगों के लिए आज का समय बहुती अच्छा रहेगा आपकी अनेक महतव कांचाओं के आज पूर्ण होने की संभावना है जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो पड़ाई लिखाई से संबंदित आज आपको अच्छे सफलता प्राप्त हो सकती है भूमी वाहन इत्यादी का भी आज आपके लिए योग बन रहा है अपने जन्म पूजा करने के साथ साथ अपने आप पर भरोसा जादा करें दोस्तो राजनीतिक लाब प्राप्ति के भी दरश्टी से इस्थितियां आज काफी आपके लिए अनुकूल है साथ ही साथ संतान के प्रती आपका वहवार काफी अच्छा रहेगा और संतान की प्रगरती से आप काफी संतुष्ट होंगे विध्यारतियों को उनके पेड़नाओं में आज सफलता प्राप्त होगी और उन्होंने जिस दिन के लिए महनत की थी वे महनत कामियाब हो जाएगी साती सात आप अपने ग्यान को बढ़ाने और लोगों से अपने विचार बाटने में भी आप दिल चस्पी रखेंगे आप दूसरों की जवर्तों को ध्यान में रखते हुए सामानने से अधिक विचार सील होंगे परीजनों से मदद पाने की आपकी एक्छा आपको सयोग पाने के लिए प्रेरित करेगी दोस्तों मित्र भाई बंदू इत्यादी के साथ भेतर संबंद हो सकते हैं जिससे कामकाज के साथ साथ घर परिवार में भी एक दूसरी के प्रती काफी अच्छी संभावनाए उत्पन हो सकती हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगर्टिव हो सकता हैं दोस्तों किसी भी प्रकार के वित्ते निवेस के लिए आज बहुती सोच समझ कर आगे बढ़ें यदि इस छेत्र के जानकार या विसे सग्यों से सुजाव और सला लेकर ही कोई कारे करेंगे तो आपके लिए काफी अच्छा रहेगा दोस्तों आज का दिन आपके लिए किसी अंजान तनाव पूर्ण इस्थिती उत्पन कर सकता है थोड़ा साफधान रहें दोस्तों साथी साथ आपको अपने करे छित्र में थोड़ा ध्यान देनी के आवश रकता है क्योंकि आपके विरुद आज कोई सडियंत्र हो सकता है अत सी को भी ऐसा मौका ना दें जिससे आपको कोई परिशानी उठानी पड़े जह दोस्तों ऑफिस अत्वा कारयाले में अपने सेह कर्मियों पर भरोसा ना करें तो कि यदि आप ऐसा करते हैं तो वह आपके भरोसे का नाजाय ये फायदा भी उठा सकते हैं और आपको चोरी लेते हैं आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तों आपका जीवन साथी आपको आपके प्रतेक कारे में समर्थ हंदेगा और समय आने पर आपकी साहिता भी अवश्य करेगा इसके परिणाम से रूप आपका वहवाईक जीवन काफी अच्छा रहेगा जीवन साथ सातशी में साथ मदूर संब़न बनाउना आपके लिए भैतर हो सकता है दोस्टो arbण को साथ आपको यह study बात का विद्धानी डिखना कि प्यार और रिष्टे अपने पन इसने और प्यार से चलते हैं इसलिए किसी भी रिष्टे में अड्यल रवया मत अपनाईए और हवा के रुक को देखते हुई कोई कार्य कीजिए या दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला ह या दोस्तो इस दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवेशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज का दिन आपके लिए बहुती सुव फलदाई रहेगा वैपार धंदा आज अच्छा चलेगा और आर्थिक इस्ति काफी मजबूत रहेगी आज आपके लिए आस्मिक धनलाब के भी अनिको योग बन रहे हैं जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा जी हां दोस्तो आपको अपने कारों से आज अच्छा लाब भी होगा और आपके केरियर में आपकी इस्तिति काफी मजबूत होगी यदि आप किसी मित्र के साथ कोई वेपार कर रहे हैं तो इस दोरान आपको अधिक लाब मिल सकता है नौकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन मिला जुला रहने वाला है विध्यार्कियों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आ का आप पालन करें इसके लिए आप अपने खान पान पन ध्यान दें और साथी साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वैयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश हुपाय क्या हैं दोस्तो आज आप इशनान आदिशे निर्वत्र होने के बाद अपनी श्रद्ध के अनुशार अपने शामर्थ के अनुशार चावल दूद या फिर चांदी का दान करें जहां दोस्तों ऐसा करने से भगवान शिव प्रसन होने के साथ साथ आपका चंद्रमा भी मजबूत होता है इससे जीवन में तरक्य की राहें लगातार खुलती चली जाती हैं जहां दोस्तों ऐसा करने से भगवान भूलेनात के अशिरवाद से आपको जल्द ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त कर रहें बहुत यासानी से बनते चले जाएंगे दोस्तों भगवान भूलेनात का अशिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जै भूलेनात अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद